आज की इस वीडियो में हम IPC की कुछ महत्वपूर्ण धाराओं के बारे में बात करेंगे। अगर आप इस वीडियो को ध्यान से देख लेते हैं तो आपको ये सब धाराएँ आसानी से याद हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं धारा चौंतीस, समान आशय, कॉमन इंटेंशन। समान आशय मतलब कई व्यक्तियों द्वारा मिलकर कोई अपराध करना। आजकल पति पत्नी के झगड़े में जब पत्नी पुलिस में शिकायत देती है, उसमें आपने देखा होगा वो अपने पति, सास, ससुर, देवर, जेठ सबके नाम लिखवा देती है। इस तरह से इनको समान आशय कहा जाता है। अगले सेक्शन की बात करें, धारा 201 सबूत मिटाना। मूवी या न्यूज़ में आपने देखा होगा कि कोई किसी का मर्डर कर कर उसके जो खून के धब्बे हैं उनको मिटाने की कोशिश करता है, या कोई रिवॉल्वर है उसको कहीं छुपा देता है। तो इस तरह से अगर कोई व्यक्ति सबूत मिटाता है तो उस पर यह धारा 201 लगेगी। अगली धारा की बात करें, धारा 120 ए, षड्यंत्र रचना। अगर किसी ने कोई षड्यंत्र रचा है, मान लीजिए किसी बाइक कार को लूटने का प्लान बनाया या फिर किसी के घर में चोरी करने का प्लान बनाया, तो इसमें प्लान बनाने वाले पर धारा 120 ए लगेगी। धारा 300 हत्या करना। जब कोई व्यक्ति किसी का मर्डर करता है तो उस पर धारा 300 लगाई जाती है, जिसकी सजा का प्रावधान धारा 302 में किया गया है। अगली धारा की बात करें, धारा 302 हत्या का दंड। अगर किसी ने किसी का कत्ल यानी मर्डर कर दिया है तो उसको इस धारा के अंतर्गत दंडित किया जाएगा, जिसमें मृत्युदंड या आजीवन कारावास हो सकता है। अगली धारा की बात करें, धारा 307 हत्या की कोशिश। धारा 307 अगर आप किसी को जान से मारने की कोशिश करते हैं तो हत्या की कोशिश करना, जो कि धारा 307 के अंतर्गत आता है, जिसमें कि 10 वर्ष से लेकर आजीवन कारावास हो सकता है। अगले सेक्शन की बात करें, धारा 309 आत्महत्या की कोशिश करना। अगर कोई व्यक्ति आत्महत्या करने की कोशिश करता है, जैसे कि कोई व्यक्ति ट्रेन के आगे आकर अपनी जान देने की कोशिश करता है और उस दौरान बच जाता है, यानी कि उसकी जान नहीं जाती है, तो उस पर यह धारा लगाई जाएगी, जिसमें सादे कारावास जो कि एक साल तक की सज़ा का प्रावधान है। अगली धारा की बात करें, धारा 310 ठगी करना। ठगी करना मतलब लोगों को बेवकूफ़ बनाना। जैसे कि आपने देखा होगा बहुत सारे लोग फेक कॉल करते हैं कि आपका एटीएम बंद हो गया है, इसको चालू करने के लिए ये दबाएं, या आपका एटीएम बंद होने वाला है। तो इस तरह से लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं। जो इस तरह का अपराध करता है उसको इस धारा के अंतर्गत दंडित किया जाएगा। अगली धारा की बात करें, वह है धारा 312 गर्भपात करना। अगर कोई भी गर्भपात करता है या करवाता है, यानी कि सरल भाषा में समझे तो अगर कोई अजन्मे बच्चे को गर्भ से गिरवाता है तो उसको इस धारा के अंतर्गत दंडित किया जाएगा, जिसमें सात साल तक की सजा का प्रावधान है और साथ में जुर्माना भी लगाया जा सकता है। अगली धारा की बात करें, धारा तीन सौ छिहत्तर बलात्कार, रेप, जो कि आजकल आए दिन न्यूज़पेपर में आपको देखने को मिल जाता है, इसमें आपको बताने की ज़रूरत नहीं होगी। अगली धारा की बात करें, धारा तीन सौ पचानवे डकैती। डकैती मतलब कुछ व्यक्तियों द्वारा मिलकर किसी के घर में चोरी करना डकैती है। जैसे कि आपने देखा होगा किसी के घर में डकैती करते हैं और सारा सामान लूट कर ले जाते हैं।
तो ऐसा अपराध कोई करता है तो इसमें 10 वर्ष से लेकर आजीवन कारावास तक की सज़ा का प्रावधान है और जुर्माना भी लगाया जा सकता है। अगली धारा की बात करें, वह धारा तीन सौ सत्तर अप्राकृतिक कृत्य है। अप्राकृतिक कृत्य मतलब जैसे आपने इस उदाहरण को देखा होगा, दिल्ली की जो निर्भया कांड की घटना हुई थी 16 दिसंबर 2012 को, उसमें अप्राकृतिक कृत्य हुआ था, जिसमें लोहे की राड का प्रयोग किया गया था और शराब की बोतलों का प्रयोग किया गया था। बाकी आप समझ गए होंगे, अगर कोई इस तरह का अपराध करता है तो उसके लिए हमारी आईपीसी में 10 वर्ष से लेकर आजीवन कारावास तक के दंड का प्रावधान है। लेकिन यह जो घिनौना काम किया था, इसके लिए उनको मृत्युदंड मिला था। अगले सेक्शन की बात करें, वह धारा तीन सौ छियानवे, डकैती के दौरान हत्या करना। यदि कोई किसी के घर में डकैती यानी चोरी कर रहा है और उस दौरान किसी की हत्या भी कर देता है डकैती करते करते, तो उसको धारा तीन सौ छियानवे और धारा तीन सौ पचानवे के तहत सजा मिलेगी, जिसमें दस वर्ष से लेकर आजीवन कारावास तक के दंड का प्रावधान है। अगली धारा की बात करें, वह धारा तीन सौ पैंसठ, अपहरण। आपने सुना होगा कि काफ़ी बार छोटे छोटे बच्चों को चोरी छुपे उठा लेते हैं या किसी नाबालिग लड़की को कोई लड़का अपने साथ भगा कर ले जाता है, जिसमें धारा तीन सौ पैंसठ लगेगी, जिसमें कि सात साल तक की सजा का प्रावधान है। अगली धारा की बात करें, वह धारा चार सौ बारह, छीना झपटी। छीना झपटी मतलब आए दिन चोर महिलाओं की गले की चेन वगैरह छीन लेते हैं, तो इस तरह से कोई छीना झपटी करता है तो उसके लिए दस वर्ष से लेकर आजीवन कारावास तक की दंड का प्रावधान है और साथ में जुर्माना भी लगाया जा सकता है। अगली धारा की बात करें, वह धारा तीन सौ अठहत्तर, चोरी। चोरी और डकैती में अंतर होता है। चोरी करने का मतलब एक सिंपल सी बात है, जबकि डकैती में किसी के पूरे घर को लूटना, उसको तहस नहस करना, और चोरी मतलब किसी एक सामान को चुरा लेना, जैसे कि किसी कार, बाइक चुरा लेना, जिसमें तीन साल तक की सज़ा का प्रावधान है और जुर्माना भी है। अगली धारा की बात करें, वो है धारा एक सौ इकतालीस, विधि विरुद्ध जमाव। विधि विरुद्ध जमाव मतलब काफ़ी लोगों द्वारा मिलकर किसी विधि विरुद्ध कार्य करने के लिए इकट्ठा होना, जिसमें छः माह तक की सज़ा और जुर्माना दोनों हो सकती है। धारा 191, मिथ्या साक्ष्य देना। मिथ्या साक्ष्य मतलब मिथ्या मतलब झूठा सबूत। अगर आप किसी केस के बारे में जानते हैं और उस केस में आप कोर्ट में सही सबूत की जगह झूठे सबूत पेश करते हैं और बाद में जांच करने के बाद पता चलता है कि आपने झूठे सबूत पेश किए हैं, तो इसमें सात साल तक की सज़ा का प्रावधान है और जुर्माना भी लगाया जा सकता है। अगली धारा की बात करें, वह धारा तीन सौ इक्यावन, हमला करना। अगर कोई व्यक्ति किसी तरह का हमला करता है तो उसको इस धारा के अंतर्गत दंडित किया जाएगा। अगली धारा की बात करें, वह धारा तीन सौ चौपन, स्त्री लज्जा भंग करना। अगर कोई व्यक्ति किसी महिला की लज्जा भंग करता है, यानी कि उसकी इज्जत के साथ खिलवाड़ करते हैं या उसको सार्वजनिक तौर पर बेइज्जत करते हैं, तो इस धारा के अंतर्गत दंडित किया जाएगा। अगली धारा की बात करें, वह धारा तीन सौ बासठ, अपहरण। अगर कोई व्यक्ति किसी को जबरदस्ती उठाकर ले जाता है तो वह इस धारा के अंतर्गत अपराध होगा।
छल करना। अगर कोई व्यक्ति किसी के साथ छल कपट करता है, यानी कि उसको धोखा देता है, तो इस धारा के अंतर्गत दंडित किया जाएगा, जिसमें एक साल तक की सज़ा व जुर्माने का प्रावधान किया गया है। अगले सेक्शन की बात करें, वह धारा 445 गृह वेदन। अगर कोई व्यक्ति किसी के घर में चुपके से रात में प्रवेश करता है तो उसको गृह वेदन कहा जाता है। अगले सेक्शन की बात करें, वह धारा चार सौ चौरानवे पति पत्नी के जीवन काल में पुनर्विवाह। अगर कोई पति या पत्नी अपने पहले पति या पत्नी के जीवित रहते और बिना तलाक लिए दूसरी शादी कर लेते हैं तो उनको इस धारा के अंतर्गत दंडित किया जाएगा।